हम अक्सर जानना चाहते हैं कि हमारे घर या दफ्तर में रखने के लिए कौन से पौधे ज़्यादा शुभ होते हैं, यानी जिनसे पॉजिटिव एनर्जी यानी सकारात्मक ऊर्जा हमें मिलती है। ऐसी कई वीडियोस आपको देखने को मिल जाएंगी और कोई भी आपको बता देगा कि कौन सा पौधा ज़्यादा शुभ होता है, पर हम हमारी वीडियो में आपको बताएंगे कि ये क्यों और कैसे शुभ होते हैं। शुरुआत करते हैं हम बांस के पौधे से। जैसा कि आप जानते हैं, आप लकी बैम्बू अपने घर में लगाते हैं, आपको पता है कि इससे गुड फॉर्च्यून आपके पास आता है, सौभाग्य से जुड़ा यह पौधा है। दरअसल बांस का पेड़ भगवान कृष्ण का प्रिय पौधा है। ये हमेशा अपने पास बांस की बनी हुई बांसुरी रखते थे। सभी शुभ अवसर पर हिंदू शादी, जनेऊ, मुंडन जैसे कर्मों में बांस का उपयोग अवश्य करते हैं। छठ का पूजन हो या कोई भी दूसरा पवित्र काम बांस के बिना संपन्न नहीं होता। वैसे भी कहते हैं बांस और वंश बढ़ना ही चाहिए, तो बांस का एक शुभ पौधा आपके घर में होना ही चाहिए। जब बात शुभ पौधों की हो रही है तो बेल का भी वृक्ष बहुत शुभ होता है। क्या आपने बेल की पत्तों के संरचना की तरफ कभी ध्यान दिया है? आपको इसमें त्रिनेत्र शिव के दर्शन नहीं होते? बेल के वृक्ष में स्वयं भगवान शिव निवास करते हैं। यह भगवान शिव जी का परम प्रिय वृक्ष है। यह जिस भी घर में होता है वहाँ धन संपदा की देवी लक्ष्मी पीढ़ियों तक वास करती हैं। भगवान शिव को अगर आप प्रसन्न करना चाहते हैं तो बेल की पत्तियाँ उनको चढ़ाई जाती हैं। तो बेल का एक पौधा आपके घर में होना चाहिए। अगर आपके पास खाली ज़मीन पड़ी है तो उसमें बेल का वृक्ष होता है, वो लगाएं। और अगर जगह की कमी है तो ऑप्शंस आपके पास हैं, आप गमले में बोनसाई बनाकर लगा सकते हैं। बेल का पत्ता भगवान को शिव को चढ़ाने के लिए भी मिल जाएगा और उस बेल में फल भी आएंगे। दशहरे के पूजन में आपको याद होगा, माँ दुर्गा को आमंत्रण देने के लिए आप बेल की जड़ के पास ही जाते हैं। यह बहुत शुभ पौधा होता है, इसको आपके घर में होना चाहिए। अगला शुभ पौधा जो हम आपको बता रहे हैं वह नीम का है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नीम के पेड़ की पूजा करने से आपकी कुंडली के सभी दोष दूर हो जाते हैं और आपके परिवार में सुख और समृद्धि बनी रहती है। अगर वैज्ञानिक आधार पर देखें तो नीम से बड़ा एंटीबायोटिक नहीं है। नीम आपके जीवन में इस तरह से रच बस गया है कि इसके बिना आप स्वस्थ जीवन की कल्पना शायद नहीं कर सकते। नीम के गुणों से हर कोई वाकिफ होगा।
इसकी पत्तियां, छाल, बीज, फल हर कुछ सेहत से भरपूर है और ऐसी मान्यता है कि देवी दुर्गा इसी की डाल पर निवास करती हैं। क्या आपने नहीं सुना?
नीमिया की डाढ़ी मैया झूलली झूलनवा के झूले झूलिना।
तो नीम का एक पौधा अपने घर में अवश्य रखिए, चाहे तो बोनसाई बना के रख सकते हैं। आसपास की हवा ना सिर्फ शुद्ध होगी, आपको माँ दुर्गा के अपने आसपास होने का एहसास भी होगा। अगला पौधा जो हम आपको बता रहे हैं वह केले का है। केला का पौधा शुभ है, बेहद शुभ है और इसमें कोई संशय नहीं है। कई बार लोग भ्रम फैलाने की कोशिश करते हैं कि केले का पौधा घर में नहीं होना चाहिए, इससे मृत्यु होती है, पर यह गलत है। मृत्यु अकाट्य सत्य है। आपके घर में कोई पौधा हो या ना हो, जन्म और मृत्यु हर घर में, हर परिवार में होता है। पर केले का पौधा होने से क्या होगा? केले का पौधा कुंडली में गुरु से संबंधित सारे दोष दूर कर देता है, इसीलिए केले का पौधा आपके घर में ज़रूर होना चाहिए। यथासंभव हफ्ते में कम से कम एक दिन गुरुवार या बृहस्पतिवार को केले के जड़ में पानी जरूर दें। केले की बौनी किस्में भी इन दिनों मिल जाती हैं, जिसे गमले में लगाकर रखा जाता है। केले को हमेशा ईशान कोण में लगाने का प्रयास कीजिए, यानी नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में इसके गमले रखिए, जहां इसे दिन भर काफ़ी धूप ना मिले पर नमी ज़्यादा मिलनी चाहिए। अगला पौधा जो हम बता रहे हैं वह शमी का है। शमी बेहद शुभ पौधा होता है, इसे खेजड़ी के नाम से भी जाना जाता है। इसके बारे में आपने ज़रूर सुना होगा। शमी को शनि देव से जोड़कर देखा गया है। शमी के पेड़ की पूजा करने से घर में शनि का प्रकोप कम हो जाता है। यूं तो शास्त्रों में शनि के प्रकोप को कम करने के कई उपाय बताए गए हैं, लेकिन सबसे प्रमुख और आसान उपाय है शमी के पेड़ की पूजा करना। घर में शमी का पौधा लगाकर पूजा करने से आपके कामों में आने वाली बाधा दूर हो जाएगी। गमले में इसे आसानी से लगाया जा सकता है। यह कांटेदार पौधा होता है। अगला पौधा जो हम बता रहे हैं वह बेहद शुभ है और यह तुलसी का पौधा है। तुलसी का पौधा हर घर में अवश्य होना चाहिए, चाहे आप किसी भी धर्म, जाति या संप्रदाय से संबंध रखते हों, पर तुलसी बेहद शुभ है और इसकी शुभता आपके जाति या धर्म से रिलेट नहीं करती है। अगर आप वैज्ञानिक आधार पर देखते हैं तो यह एंटीबायोटिक है, आपके सेहत का ख्याल रखेगी। स्वस्थ तन में स्वस्थ मन रहता है, तो आप सेहत की दृष्टि से भी इसे अपने घर में लगा सकते हैं। ना सिर्फ तुलसी के पौधे लगाइए, बल्कि तुलसी के कम से कम एक पत्ते का सेवन परिवार का हर सदस्य रोजाना खाली पेट में करे तो बीमारियां दूर ही रहेंगी।
जब शुभ पौधों की बात हो रही है तो आंवला को हम नहीं भूल सकते। आंवला या इंडियन गूजबेरी वैसे तो सेहत के लिए भी बेहद अच्छा होता है और खाली पेट में आंवले का सेवन अच्छा माना जाता है, इम्यूनिटी बूस्टर है। पर अगर हम धर्म शास्त्रों की बात करें तो आप जानते होंगे अक्षय नवमी के दिन भगवान विष्णु का पूजन आंवले की जड़ में किया जाता है। इसकी जड़ में माना जाता है कि भगवान विष्णु का वास होता है। तो आंवला का एक पौधा बोनसाई के तौर पर आपको अपने घर में ज़रूर रखना चाहिए, भगवान विष्णु आपके घर में ही विराजेंगे। अगला पौधा ज़मीन में या मिट्टी में तो सीधे तौर पर नहीं लगता है, पर बेहद शुभ होता है। इसे आप पानी में लगा सकते हैं। यह कमल का पौधा होता है। भगवान विष्णु को कमल नयन कहते हैं। उनको कमल के फूल बेहद पसंद हैं, जिसे वो हमेशा अपने हाथ में रखते हैं। और भगवान शिव को नील कमल बेहद प्रिय हैं, यानी कि कमल की आप कोई भी किस्म लगाते हैं तो भगवान आपके घर में रहते हैं। माँ लक्ष्मी भी कमल पर ही विराजती हैं, यानी लक्ष्मी आपके यहाँ आएंगी तो ज़रूर, पर बैठ के आपके घर में ही रह जाएंगी, जाएंगी नहीं। उनके लिए आसन तो बिछाइए, कमल का पौधा तो लगाइए। अगला पौधा अपराजिता का है, जो बहुत शुभ माना जाता है। अपराजिता को विष्णुकांता, गोकर्ण या शंखपुष्पी के भी नाम से जाना जाता है। इसकी वाइन होती है और ये आम तौर पर दो रंगों में, सफ़ेद और नीले रंग में बहुत मिलता है। इसकी सिंगल लेयर या डबल लेयर की फ्लावरिंग होती है। वैसे तो अपराजिता हर साल आप लगा सकते हैं, पर ये हार्डी क्लाइंबर है, यानी कि इसकी आप बोनसाई भी बना सकते हैं। इसका एक ही पौधा चार पाँच साल तक चल सकता है। ये दुर्गा जी को भी बेहद पसंद है, भगवान विष्णु के भी प्रिय हैं और भगवान शिव को भी विष्णुकांता या अपराजिता के फूल बहुत पसंद होते हैं। इसके अलावा इनकी मेडिसिनल वैल्यूज़ की वजह से इन्हें मेमोरी बूस्टर और माइंड पावर बूस्टर कहा जाता है, इसलिए भी आपको इन्हें लगाना चाहिए और इसको उपयोग करना चाहिए। इसके अलावा हमारे धर्मशास्त्रों में बरगद और पीपल को भी बेहद शुभ माना गया है। हालांकि इन्हें आप अपने घर में सीधे तौर पर नहीं लगा सकते हैं। इसके पीछे मान्यता से ज़्यादा साइंस है, विज्ञान है। विज्ञान ये है कि इनकी जड़ें मिट्टी में काफ़ी गहरे जाती हैं और ये बिना मिट्टी के भी उगाते हैं। इनके बीज अगर दीवारों पर भी जाएं तो यहाँ उग आएंगे और फिर ये नुकसान पहुंचाते हैं, घर की नींव तक को तोड़ सकते हैं, हिला सकते हैं। इसीलिए बरगद या पीपल का वृक्ष कभी भी घर के निकट नहीं होना चाहिए। हाँ, ये और बात है कि इनकी बोनसाई आप गमले में रख सकते हैं। हमारे शास्त्रों के अनुसार कलयुग में लोगों के लिए कल्प वृक्ष तो सुलभ नहीं होगा, परंतु सर्वदेवमय वृक्ष पीपल ही सच्चे भाव से संकल्प लेकर नियमित रूप से जल चढ़ाने पर पूजा अर्चना करने पर मनुष्य को सब कुछ मिल सकता है। पीपल को भगवान विष्णु का प्रतीक माना गया है। स्कंद पुराण के अनुसार पीपल के मूल में विष्णु, तने में केशव और शाखाओं में नारायण, पत्तों में भगवान श्री हरि और फलों में सभी देवता का वास है। इसलिए पीपल का पूजन होना चाहिए। इसका एक बोनसाई का पौधा आपके घर में भी होना चाहिए।